तमाम मेरे दोस्तों को Asim Hobbies and Earning में बहुत बहुत खुश आमदीद। Welcome to Asim Hobbies and Earning. मेरे दोस्तों अब इस वक्त आप जो Coin देख रहे हैं ये स्वीडन का ये Coin है और आज की वीडियो में इस Coin के हवाले से what about the front side of this coin, what about the back side of this coin, what about the images on the back and front of this coin, what about the diameter, mass, thickness, shape, composition, each and every information can be shared out regarding this Swedish coin. And especially what about the price nowadays here in Asia, Pakistan and the worldwide. So please kindly subscribe my channel and press notification button to keep in touch next coming videos regarding coins. जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में कहा कि ये स्वीडन का ये Coin है, that is to be the front side of a Sweden coin. और सेंटर में जो आपको जो पिक्चर या जो पोर्ट्रेट नज़र आ रही है ये स्वीडन के जो किंग है कार्ल गुस्टफ का ये पिक्चर है और साथ में उनका जो नाम है King Carl Gustaf का नाम जो है राउंड फॉर्म में है, इसमें लिखा हुआ है। और नीचे है ईयर ऑफ इशू 1997 का ये Coin है। और इस Coin का जो सर्कुलेशन पीरियड रहा 1973 से लेकर है 1997 तक इनका है सर्कुलेशन ये पीरियड रहा। ये तो सारी इंफॉर्मेशन थी, कंप्लीट इंफॉर्मेशन थी इस Coin के है फ्रंट साइड के हवाले से। अब बात करेंगे इसकी बैक साइड के हवाले से, that is to be the back side of a Sweden coin. और सेंटर में जो आपको ये पिक्चर या इमेजेस नजर आ रहा है that can represent the coat of arms of Sweden आया। और ऊपर है स्वीडन लिखा हुआ है, उनकी अपनी ज़बान में स्वीडिश लैंग्वेज में सब कुछ लिखा हुआ है, राउंड फॉर्म में है। और नीचे है इसमें है वन क्रोन, वन क्रोन है इसकी फेस वैल्यू है और स्वीडिश की जो करेंसी है वो वन क्रोन है। और ये सारी थी इंफॉर्मेशन है इसकी बैक साइड के हवाले से। और अब बात करेंगे कि इस Coin का है diameter क्या है। इस Coin का जो diameter है वो 25 mm है, इस Coin का ये diameter है। और इस Coin का जो वेट या जो mass आप कह रहे हैं, इस Coin का जो वेट और जो mass है वो 7 ग्राम है इस Coin का वेट है। और इस Coin की जो thickness है वो 1.8 mm इस Coin की thickness है। और ये खूबसूरत सा शाइनिंग शाइनिंग आपको इसी तरह ये फ्रंट से नज़र आ रहा है, इसी तरह ये बैक से ये Coin चमकता चमकता नज़र आ रहा है। ये किस धात या composition से ये Coin मिलके बना हुआ है। ये जो Coin है ये कॉपर और निकल से ये Coin है ये मिलके बना हुआ है।
और it is to be a round shape coin. जो फ्रंट में जो जो आपको जो ये किंग का जो नाम नज़र आ रहा है, कार्ल गुस्टफ का नाम है, ये राउंड फॉर्म में लिखा हुआ है। इसी तरह बैक साइड पे है, ये राउंड फॉर्म में ही है। जो स्वीडिश स्वीडन लिखा हुआ है ये राउंड फॉर्म में है लिखा हुआ है। और फाइनली अब बात करेंगे कि इसके एजिस के हवाले से, इसके जो एजिस में आप लाइनिंग लाइनिंग देख रही हैं, इसके एजिस हैं रिडेड इस Coin के हैं एजिस हैं। और फाइनली अब बात करेंगे कि अगर आपके पास ये एक क्रोन का ईयर 1997 का है, ये स्वीडन का ये Coin है, तो Pakistan में ये जो Coin है कितने का सेल होगा, और Pakistan से बाहर अगर आपके पास ये Coin आप सेल आउट करना पसंद करेंगे तो शिपिंग चार्जेस डाल के आपको इस Coin के कितने पैसे मिल सकते हैं। पहले तो डिपेंड करता है Coins की कंडीशन पे। जिस तरह ये Coin है चमकता चमकता शाइनिंग है, किसी किस्म का कोई स्क्रैच, कोई लाइन, कोई कट, किसी किस्म का कोई डैमेज Coin नहीं है, तो इस Coin के है आपको अच्छे खासे पैसे मिल सकते हैं। यानी Coin है अगर आपको मिंट फॉर्म में है, जिस तरह ये Coin मिंट फॉर्म में है, किसी किस्म का ना फ्रंट से ना बैक से Coin है, तो एटलीस्ट Pakistan में इस Coin के आपको एटलीस्ट है फाइव डॉलर तक है इस Coin के है मिल सकते हैं। और Pakistan से बाहर अगर आप किसी भी एशियन कंट्री में वर्ल्ड वाइड है विद शिपिंग चार्जेस डाल के एटलीस्ट आपको एट डॉलर तक है, ये स्वीडन के हैं, एक क्रोन Coin के है ईयर 1997 के Coin के मिल सकते हैं। और उम्मीद करेंगे कि मेरे देखने वालों को, चाहने वालों को आज की वीडियो स्वीडन के एक क्रोन के ईयर 1997 के Coin के हवाले से ये वीडियो पसंद आएगी। Bye from Asim hobbies and earning.